हलो फ्रेंट्स अपना किचन में आपका स्वागत है आज हम लोग बनाने वाले हैं कच्छे कद्दू की बहुत ही स्वादिष्ट और लाजबाब सबजी बिल्कुल देशी स्टायल में तो फ्रेंट्स वीडियो लास तक देखिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी मैं नया वीडियो डालू सबसे पहले आप देखें तो फ्रेंट्स चलिए बनाना ही स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स यह देखिए कच्छे कद्दू को मैं बीना छिलकात छोड़ाए ही इस तरह से अच्छे से कट कर ली हूँ छोटे टुकडों में और साप पानी से धोली हूँ है तीस से पयाँ रासुन की कल्या लेंगे और उसको मिल लोग ऊखली में कूट लेंगे 10 अब लोग निकाल लेते हैं कि 10 से 12 सुखी मीर्च लेंगे और इस तरह से तूड़ लेंगे दो से तीन प्यास इस तरह से पतला पतला काट लेंगे कडाही में दो चम्मच बड़ा तेल डालेंगे जब तेल गरम हो जाए तो आधा चम्मच मेथी डालेंगे और सुखी मीर्च डाल करके हम लोग थोड़ा सा फ्राई करेंगे लाल मीर्च को हम लोग बस थोड़ा साई फ्राई करेंगे ज्यादा ब्राउन नहीं करेंगे हलका साई सुनारा कर लेंगे अब इसमें हम लोग कुटी विला सुन डाल देंगे और उसको भी इस तरह से तेल में मिक्स कर देंगे और गयज का फ्लेम लोही रखेंगे अब इसमें हम लोग पतला कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 2-3 मिर तक प्याज को सुनारा होने तक भूनेंगे इसके पाले हम लोग एक आधी छोटी चमच नमक डाल देते हैं तकी प्याज अच्छे से गल जाए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज में नमक और भूनेंगे जब तक यह सुनारा ना हो जाए तो देखिए फ्रेंट्स प्याज अच्छे से गल गया है नमक डाल देने से और कलर सुनारा भी हो गया है अब इसमें हम लोग एक छोटी कटोरी चना दाल डालेंगे भीगोय अगर चना डाल नहीं है तब भी कोई बात नहीं है सब्जी टेस्टी ही बनेगी मेरे पास चना डाल थी भी गोया हुआ इसलिए मैं डाल दी हूँ और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी को फ्रेंड्स इस तरह से बनाईएगा बहुत ही सिंपल तरीका है और इसको कोई भी बना सकता है बिल्कुल आसान तरीके से और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है अब इसको हम लोग ढख करके दो मिनट तक ऐसे ही लो फ्लेम पर पकने देंगे देखें फ्रेंड्स दो मिनट हो चुके हैं अब अब ढखकन उतार करके एक बार इस तरह से सब्जी को चला लेते हैं यह देखें अब इसमें मसाले आड़ करेंगे एक चमच जीरा पाउडर एक चोथाई चमच काली मीर्च पाउडर आधा चमच लाल मीर्च पाउडर एक चमच हल्दी पाउडर स्वाद अनुसार नमग फ्रेंड्स नमक आप ध्यान से डालेगा क्योंकि पाले हम लोग प्याज में नमक डाले थे इसलिए नमक जादा न हो जाए स्वाद अनुसार ही डालेंगे नमक को अब सारे मसालों को अच्छे से सब्जी में मीक्स कर लेंगे और ढख करके दो से तीन मिनट तक और पकने देंगे तो देखिए फ्रेंस तीन मिनट हो चुके हैं हमारी सब्जी देखिए थोड़ी थोड़ी पक चुकी है अब इसमें हम लोग दो छोटी चम्माच चीनी अड़ करेंगे अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप चीनी अड़ मत करिए चीनी डाल देने से सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाता है इसलिए हम लोग दो चम्माच के लगबग दो छोटी चम्माच चीनी अड़ करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और छोलनी की हेल्ट से ही हम लोग सबजी को एक बार दबा के ऐसे बार बार चलाते रहेंगे और दबा दबा के तोड़ते रहेंगे ताकि हमारी सबजी अच्छे से बने तो देखिए फ्रेंड्स हमारी सबजी रेडी है इस तरह से ट्राइ ज़रूर करें बहुत ही स्वाधिश्ट बनती है और बहुत ही इजी है बनाना तो हमारी सबजी रेडी है आप इसको गर्मा गर्म सर्व करें अगर रेशिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें